उत्तर पर्देश के उन्नाओं में बीते 30 घंटे में रेप की ये दुसरी घटना है जीले के असवा थाना छेतरे में चारा लाने खेद गई योती का सो मिला रेप के बाद हत्या की आशंका राइबरेली पुलिस ने एक ब्लाइंड मडर का खुलासा किया है जिसमें साधी सुधा प्रेमका ने अपने परजनों के साथ मिलकर प्रेमी को मौत के घाट उतार दिया बताए जारा है कि प्रेमका ने अपने पती के साथ वाली फोटो सोसल वीडिया पर सेर कर दी ती इस बार से प्रेमी नाराज हो गया था इसके बास दोनों में विवाध हुआ था और फिर प्रेमका अपने परज़ोनों के साथ मिल कर उसकी हत्या कर दी है यहीं नहिस्टों को नहर में फेग दिया था जो कि अमेटी जल पसे बड़ा आई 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 जो थाना गोंती नगर जनपत लखनाओ करहने वाला था और नगर पालिका में समविदा करमी था वो अपने घर से गायब हो गया और चारफाद दिनों क कि तलाश के बाद जब वो नहीं मिला तो उसके घरवालों ने थाना गोंती नगर में 14 तारिक को उसके घुम्शूद की दर्च कराई उसके बाद जब पुलिस ने अपनी चानमिन शुरू की तो पता यह चला कि उसका मूव्मेंट और उसकी लास्ट लोकेशन थाना पुलिस ने जब जा करके क्याडवा गाव में पता किया तो यह पता चला कि इस गाउं की एक लड़की से जो जिसकी शाधी गोंती-नगर थाना चोत्र में ही और इसका मृतक के सामने हूई तो इसका मृतक के साथ जयान पैचान था प्रम प्रसंद भी था इस बात को ले करके पुलिस का शक बढ़ा और और भी चानमिन की गई और लड़की के घरवालों से पूस्ताच की गई तो उन्होंने अपना अपरात कुबूल कर लिया और ये बताया कि उनके द्वारा उस विक्ति की हत्या करके उसको बुलाया गया था और 14 तारी की जब रहात में आया तो उसकी हत्या करके उन्होंने उसके शव को पास के रजवाहे में बहा दिया इस सुचना पर पुलिस आपको बता दे कि लखनव के नगर निगम में कारेरे समीदा कर्मचारी बबलू यादो राइबरली की महराजगर की रहने वाले इसी तरह न्यूज पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें मेरे चैनल पर आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया धान्यवाद